Hello everyone welcome to my channel my name is SARTHAK. तो आप सभी को पता है कि SBI PO का एडमिट कार्ड आउट हो चुका है, ठीक है। तो मेरा जो एग्ज़ाम है यार, मेरा तो 20 तारीख को है एग्ज़ाम, ठीक है, 20 दिसंबर को, और पहली शिफ्ट है मेरी, ठीक है। आप लोग कमेंट के नीचे बता सकते हैं कि, अ, आपका कब पड़ा है, ठीक है। और यार, अ, थोड़ा ना ये मौसम बहुत अजीब सा है, तो यहाँ पर ना यार अपना हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखना, क्योंकि अभी मेरे को ना जुकाम लगा हुआ है। अगर आपको पता लग रहा होगा तो आपको पता लग गया होगा, ठीक है। क्योंकि देखो मैं जब एग्ज़ाम दे के आया था 26 को, फिर बीमार पड़ा था, फिर थोड़ा सही हुआ था, तो फिर से वो थोड़ा ना हेल्थ का थोड़ा इशू चलता ही रहता है, क्योंकि मौसम भी अभी ठंड के स्टार्ट है और, अ, मौसम भी ऐसा ही है, ठीक है। तो सबसे पहले यार थोड़ा हेल्थ का ध्यान रखना सब, ठीक है। तो आज और वैसे ही जब भी हेल्थ थोड़ा डाउन जाता है ना, तो पढ़ाई का तो बिल्कुल मन ही नहीं होता, ठीक है। तो मैंने आज ये मॉक नंबर दे दिया था 22 SBIPO का, ठीक है। मन तो नहीं कर रहा था बट देना पड़ा, बैठ, बै, बैठा मैं, ठीक है। तो देख सकते हैं मार्क्स 56, तो मैं आपको दिखाई देता हूँ आपको। तो ये रहा 56.50 एंड, uh, परसेंटाइल ठीक है, अच्छी है, अभी तो ज़्यादा लोगों ने दिया नहीं है, पच-, uh, 2600 लोगों ने दिया है अप्रॉक्स। इंग्लिश, uh, देखो हमेशा से जो मॉक होते हैं ना, इंग्लिश हमेशा मॉक में थोड़ा ये लेवल देते हैं, अच्छा लेवल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये 5 क्वेश्चन गलत हो गए हैं, ठीक है, फिर भी, अ, मॉक से तो सीखने के लिए ही होता है। क्वांट में आप देख सकते हैं 26 करे थे, एक गलत है तो 25। रीजनिंग में यार, अ, रीजनिंग में मैं, मैं आपको उनकी पज़ल दिखाऊंगा, वो देखने में ही ऐसा लगता है कि थोड़ी अजीब सी होती है, ठीक है। और एक पज़ल में मैं थोड़ा अटक गया था, तो ये चलो ये तो, अ, प्रैक्टिस का पार्ट होता ही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे कैसे था। सबसे पहले आप देख सकते हैं इंग्लिश में ये 4 क्वेश्चन रिप्लेसमेंट वाले जो होते हैं ना, जो सही करने होते हैं, तो ये 4 तो मेरे सही गए। फिर ये पैराजम्बल मैंने लास्ट के लिए रखा था, तो मैंने इसको फिर लास्ट में हो नहीं पाया। ये वर्ड था, इसमें बताना था, ठीक है। फिर ये इस वर्ड का मेरे को मतलब पता था तो मैंने कर दिया, बट वेस्टेज का मतलब नहीं पता था। फिर ये कॉब, अ, क्लॉबर का मतलब ही नहीं पता था, ठीक है, किस सेंस में यूज़ होना था या क्या कोई गलत बनाता है तो वो चीज़ नहीं पता थी, ठीक है। फिर यार ये एक ये था, क्या बोलते हैं, अ, क्लोज टेस्ट, तो क्लोज टेस्ट आप देख सकते हैं ये <clears throat> 4 क्वेश्चन सही थे बट, अ, एक क्वेश्चन गलत हो गया इसमें यहाँ पे लास्ट वाला, ठीक है। इसको मैंने पढ़ा नहीं, मतलब सेंस मुझे लगा डेप्रिसिएशन यहाँ पर यूज़ हो रहा तो यहाँ भी डेप्रिशिएट होगा, तो वो चीज़ मैंने स्किप कर दी और वो गलत हो गया। फिर एक ये कनेक्टर वाला, अब पता है मैंने एक चीज़ देखी है, मैंने मतलब जितने मैंने मॉक दिए ना, मेरे को ना कनेक्टर वाले में इशू आ रहा है, तो अगला मेरा जो मैं इंग्लिश में थोड़ा फोकस करूँगा ना, ये कनेक्टर वालों पे थोड़ा ध्यान दूंगा।
कुछ, क्योंकि कुछ कुछ वर्ड्स होते हैं जो कनेक्ट करते हैं, अब उन्हीं की थोड़ी प्रैक्टिस करूँगा मैं अब इंग्लिश में। ये वाला तो सही हो गया बट ये वाला थोड़ा गलत हो गया। फिर ये था अपना आरसी आरसी थोड़ा बहुत बड़ा था तो मैं सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हुए पैराग्राफ से उठा रहा था, मगर पैराग्राफ देखते देखते पूरा मैंने पढ़ ही लिया था इसको। और फिर इसके दो क्वेश्चन तो गलत हो गए थे। लास्ट में क्या था? लास्ट में ये नॉर्मल से क्वेश्चन थे ये वाले तो इसमें एक सही हुआ जिसमें ब्लैंक वाला भरना था और एक ये गलत हो गया। ठीक है तो यार थोड़ा सा रहता ही है, मॉक में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट रहता ही है, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं ये मैथ्स का सेक्शन था, इसमें सबसे पहले मैंने स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करा, क्योंकि मुझे पता है मेरे को प्रैक्टिस करनी है, चाहे मॉक्स में मेरे कम मार्क्स आए ना आए तो मैं तो उसी के हिसाब से करूँगा। मगर जब मैं एग्ज़ाम में जाऊँगा तो पैटर्न सेट रहेगा, ईजी क्वेश्चन से स्टार्ट करना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये अर्थमेटिक के थे, फिर ये नंबर सीरीज़ था, फिर ये डीआई आ गया था, फिर कुछ सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन थे, और ये डाटा सफिशेंसी के मैंने दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन करा था, और ये एक लास्ट में डीआई था, ये वाला रेडार ग्राफ वाला, ठीक है। और बाकी के क्वेश्चन तो मैं देख भी नहीं पाया था, बट यही हुए थे। और अब चलते हैं रीजनिंग पे। देखो यार रीजनिंग में इन्होंने ये तीन ये ये तीन नंबर का क्वेश्चन है। अगर आपके सामने स्क्रीन पे ये ऐसा क्वेश्चन आएगा वो भी तीन नंबर का, तो आप प्री में इसको छुओगे? मैंने तो देखते साथ छोड़ दिया इसको, ठीक है। फिर आया था ये वाला, मैंने इसको ट्राई करा पहली बार में, मुझे तो लग रहा था ये बहुत ईजी है, बट मैंने एक चीज़ गलती क्या करी, यहाँ पर लिखा हुआ है ना सिक्स पीपल मिडल पे बैठे हैं फेसिंग इनवर्ड, और ये जो दूसरे वाले थे वो आउटसाइड बैठे हैं। मैंने सबको इनसाइड करके बैठा दिया और मैं वहाँ लगा हुआ हूँ कि क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब वही चीज़ गलती थी, फिर मेरे को इसको स्किप करना पड़ा, छः मिनट यहीं पर वेस्ट हो गए। फिर ये देखो, मैंने कहा ये डायरेक्शन वाला थोड़ा ऐसा है, इसको लास्ट में देखूँगा, तो फिर ये लास्ट में हुआ ही नहीं। फिर मैंने जल्दी से पांच क्वेश्चन सिलॉक्स के करे। अब ये वाला क्वेश्चन मैंने छोड़ा, ये पज़ल का जो था, आ, क्योंकि इसमें मुझे लग रहा था पहले और कोई पज़ल कर लेता हूँ जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट वाली होगी, क्योंकि ये बॉक्सेस वाले ना कभी-कभी बहुत अजीब से हो जाते हैं, आपने रखा कुछ मतलब फंस सकता हूँ मैं इसमें, ठीक है। तो मैंने इसको छोड़ा, फिर मैं गया था ये वाला कोडिंग वाला, एंड फिर ये ये वाला ब्लड रिलेशन मेरे को सही नहीं लगता है चैप्टर, बहुत अजीब सा लगता है, इसको मैं अवॉइड ही करने की कोशिश करता हूँ। बट यहाँ पर मैं, मेरा मोटिव था कि मैं अभी सबसे पहले पज़ल करूँ, तो फिर मेरा ये था कि मैं पज़ल करूँगा, फिर मैं जाता, अगर जाता किसी क्वेश्चन पे, ठीक है। फिर मेरा प्लान था कि मैं ये वाला करूँ, ब्लड रिलेशन का था और ये डायरेक्शन वाला था, मगर तब तक टाइम ख़त्म हो गया था, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर पंद्रह दिख रहे होंगे, बट कोई नहीं, आ, मैंने एनालाइज तो कर ही लिया है उसको अच्छे से, एक बार देख लिया है। ईजी ईजी क्वेश्चन होते हैं, बट वही होता है ना, उस मोमेंट पे आपको डिसीजन लेना होता है। जैसे जब से मैं वो I B P S P O का मेंस दे के आया हूँ ना, मैं सच बता रहा हूँ, मेरे को मतलब इतना बुरा सा लग रहा है उस दिन से कि यार इतना प्रैक्टिस करते हैं हम, बट वहाँ जाके अपनी कामनेस को रखना वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
क्योंकि मुझे पता है ना वहाँ पर क्या होता है आपके साथ, और जो भी देता है ना उस, उसे रियलिटी में पता होता है। क्योंकि लोग ना वीडियो बना देते हैं, जैसे जो एग्ज़ाम नहीं दे रहे, दे के आया, उन्होंने वीडियो बना दी कि यहाँ से पूछा वहाँ से पूछा, तो सबका अलग अलग एक्सपीरियंस रहता है। मगर ये था कि मैथ्स का पेपर जो आया था पीओ मेंस में, वो मतलब इतना हार्ड भी नहीं बोल सकते, बट ये था कि अगर किसी ने काम होके क्वेश्चन का सिलेक्शन करा होगा और क्वेश्चन में फंसा नहीं होगा तो उसका अच्छा गया होगा, मगर मेरे साथ उल्टा हुआ, मैं टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन में फंस गया, ठीक है। तो बस यही चीज़ है, थोड़ा ये चीज़ सही हो जाए तो पेपर बहुत अच्छे जाएंगे, ठीक है। तो बस यार यही था, ये मैंने आज मॉक दिया था और थोड़ा सा मैंने जीए रिवाइज़ किया था और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन करे थे प्रैक्टिस के लिए कोई पजल का, ठीक है। तो बस यार यही था पूरे दिन में, तो फ़िलहाल यही हुआ है क्योंकि जुकाम सा लगा हुआ है और पढ़ाई का तो मन होता ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए वीडियोस भी यार थोड़ा डिले हो रही हैं क्योंकि मन नहीं करता ना, क्योंकि जब आपकी तबीयत सही होती है ना तब आप डेली डालते हो, और जब नहीं होती है तो यार आप फिर डिले करते हो उस चीज़ों को, ठीक है। तो यार अब मैं कोशिश करूँगा अब मैं डेली वीडियो डालूँ, ठीक है। तो ये था यार मॉक नंबर ट्वेंटी टू, और आप लोगों ने भी अगर दिया होगा तो प्लीज़ ज़रूर बताना यार आपका कैसा गया, ठीक है। तो यार बस यही था इस वीडियो में, और आप चैनल को सपोर्ट करते रहो सब्सक्राइब करके, ठीक है। और आ, बस यही था इस वीडियो में, मिलते हैं अगली वीडियो में, and thank you for watching this video, thank you.